एक थी हमारे जमाने की दिवाली और एक है आज के जमाने की दिवाली जो बस पटाकों के शोर और कुछ सेलफी तक रहा गई है अजी सुनते हो आपको दिवाली की शॉपिंग के लिए चलना है आज शॉपिंग तो हमारे जमाने में होती थी मार्केट सीन मिठाई लेलो मिठाई एक ही दाम एक ही दाम रंगोली के रंग का एक ही दाम सुन्दर सुन्दर रंगोली बनाओ और लक्ष्मी जी को घर बुलाओ गिर गया गिर गया गिर गया तोरण का दाम गिर गया सुन्दर सुन्दर तोरण लगाओ और अबने घर को सुन्दर बनाओ सोनु के पापा हम तो दीपक ले लेते हैं और तोरण भी OMG कितना old fashion है हम तो light से हमारे घर का decoration करते हैं देखो अंटी वो shop पे कितने फटा के है Welcome मैम, मैम के लिए चाय लाना, बूलिए मैम आपको क्या के लेना है भाया, इनको lights दिखाना जो हमने ली थी Yes मैम, ये बस 1300 की है और ये 1100 की और ये बस 1499 की 40% off सिर्फ आपके लिए अच्छा भाया, फिर तो इनकी कोई guarantee भी होगी नई नई मैम, आज के दौर में तो इंसानों की भी guarantee नहीं है ये तो फिर भी lights है नई नई भाया, 1300 रुबे मैं तो मैं साड़ी और मेकप का सामान खरीद दूँगी फिर मेरे सोनू के पापा के लिए नया स्कूटर भी तो लाना है आप अपनी lights तक लीजिए, मैं तो दीपक की ले लेती हूँ दीपक की guarantee भी है, पिछले साल की दीपक भी मैं अभी use कर रही हूँ बट मम्मी, वो तो बहुत old fashion है टपू old fashion तो है, बट fashion के दौर में संस्क्रती को भूल जाना अच्छा नहीं चलो सोनू, अब पठाके तो ले ही लेते है नई, फठाकों से तो कितना पॉलिशन होता है हमारी आप सभी लोगों से भी request है इस बार दिवाली पर इनकी दुकान से सामान खरीदे और इनकी दिवाली पर अच्छी बनाए हैपी दिवाली